खूबसूरत और glass skin पाने के लिए हम महिलाएँ कुछ ज़्यादा ही परेशान रहती हैं और उसके चक्कर में बहुत सारा पैसा भी खर्चा हो जाता है, टाइम भी लगता है, लेकिन मन चाहा रिजल्ट बिल्कुल भी नहीं मिलता है। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज के इस वीडियो में आप लोग के साथ एक वायरल home remedy शेयर कर रही हूं जो कि आपके फेस पे इंस्टेंट निखार लेकर आएगा। इस टाइम हर एक सोशल मीडिया पे वायरल चल रहा है, तो मैंने भी इसे ट्राई किया और मुझे काफ़ी अच्छा रिजल्ट दिखा है। तो मैं सोची हूँ कि आप लोग के साथ भी शेयर कर दूँ, क्योंकि हम महिलाएं फेस पे निखार लाने के लिए कुछ ज़्यादा ही परेशान रहती हैं। तो आज के वीडियो आप सभी के बड़े काम आने वाला है, बने रहिएगा। अगर आपको कहीं शादी पार्टी में जाना है, टाइम बिल्कुल भी नहीं है पार्लर जाने का, तो दो स्टेप में बताने वाली हूँ, दोनों स्टेप कर लीजिए। पार्लर से सौ गुना अच्छा निखार आपके फेस पे आएगा। तो सबसे पहले स्टेप में स्क्रब बनाएंगे, तो उसे बनाने के लिए एक बाउल में आपको एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर और एक चम्मच चीनी दोनों डाल देना है। और इसका घोल तैयार करने के लिए इसमें आपको ऐड कर देना है फ्रेंड, वो है रॉ मिल्क, यानी कि कच्चा दूध। उबला दूध मत लीजिएगा, सिर्फ रॉ मिल्क का ही यहाँ पे आप यूज करेंगे, ठीक है। इतना अच्छा रिजल्ट देता है कि एक बार आप इसे कर लेते हैं तो कोई भी फेशियल कराने की आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। इंस्टेंट रिजल्ट आपके फेस पे देखने को मिलेगा। इन तीनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है फ्रेंड, थोड़ा सा अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा ताकि जो चीनी का दाना है थोड़ा सा घुल जाए, क्योंकि इसे हमें स्क्रब भी करना है फेस पे, तो हल्का सा ही घुलाना है। मार्केट में आपको बहुत सारा स्क्रब मिल जाएगा जो कि काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होता है, लेकिन इसके आगे वो भी फेल है। ये स्किन को नेचुरल तरीके से स्क्रब करता है, इसमें कोई भी केमिकल नहीं है, बिल्कुल नेचुरल है। और इसे आप घर पे अपने हाथों से तैयार करेंगे तो आपको इतना तो पता रहेगा कि आप इसमें क्या मिक्स किए हैं, तो पूरी तरह से नेचुरल है फ्रेंड। अब इसे रख देते हैं साइड में। दूसरे स्टेप में फेस पैक बना लेते हैं। आज का वीडियो थोड़ा सा छोटा होने वाला है, लेकिन आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। इन दोनों स्टेप को जब मैं अपने फेस पे की थी तो मुझे बिल्कुल भी यकीन नहीं हो रहा था कि इतना अच्छा रिजल्ट आएगा। मैं भी कहीं से देखकर ही अपने फेस पे इसे ट्राई किया, लेकिन मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट दिखा, तो मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। तो स्क्रब बना कर रख देते हैं साइड में, दूसरे स्टेप में फेस पैक बनाते हैं। तो इसे बनाने के लिए एक कटोरी में आपको एक चम्मच बेसन डाल देना है और थोड़ा सा ही हल्दी, पिंच ऑफ आपको हल्दी लेना है, ज़्यादा मत लीजिएगा। जो वाइट टर्मरिक होता है, जंगली हल्दी, वो स्पेशली स्किन के लिए होता है, उसमें कलर नहीं होता है। तो अगर आपके पास वो नहीं है तो किचन का ले रहे हैं तो बिल्कुल पिंच ऑफ लीजिएगा। इसमें आपको मिक्स कर देना है फ्रेंड आधा चम्मच शहद। अगर आपके स्किन को ना सूट करता हो, ये ऑप्शनल है, डालिएगा। अगर आप अपने फेस पे लगाते हो तो ये स्किन को टाइट करता है। तो एज बढ़ने के साथ अगर स्किन आपका लूज हो रहा है, आंखों के आसपास झुर्रियाँ दिख रहा है, तो इसे आप ट्राई ज़रूर करिएगा। और हर एक पैक में आपको शहद का यूज ज़रूर करना चाहिए।
इसका भी घोल तैयार करने के लिए यहाँ पे आपको रॉ मिल्क ही लेना है, यानी कि कच्चा दूध। ठीक है फ्रेंड, अब इसमें आधा चम्मच मैं ऐड की हूँ, वो है गेहूँ का आटा। मतलब एक चम्मच आपको बेसन लेना है और एक ही चम्मच गेहूँ का आटा लेना है। अब इन सभी को स्पून से अच्छे से मिक्स कर देना है। आप लोग इसका कलर देख सकते हैं, फेस पे गोल्डन निखार लेकर आएगा। अगर आपका कलर सांवला है, फेस पे बिल्कुल भी निखार नहीं है, तो इस दोनों स्टेप को मेरे कहने पे कर लीजिएगा। ये आपके चेहरे के रंगत को निखारेगा, दाग धब्बे को ख़त्म करेगा और स्किन को टाइट भी करेगा। हर तरह से आपके फेस पे काम करने वाला है। तो सबसे पहले स्टेप में स्क्रब करेंगे, उससे पहले स्टेप में आपको फेस को क्लीन करना है, दूसरे स्टेप में स्क्रब करना है, तीसरे स्टेप में फेस पैक लगाना है। तो फेस को क्लीन करने के लिए आप कुछ भी यूज कर सकते हैं, या तो रॉ मिल्क या तो फेस वॉश जो आप अपने फेस पे यूज करते हो उससे फेस को क्लीन कर लीजिएगा। लेकिन आपको यही स्क्रब करना है और इस पैक को लगाना है, ठीक है। तो बहुत सारी बातें हो गई, चलिए मैं आप लोग को लाइव रिजल्ट करके दिखाने वाली हूँ अपने फेस पे। इसे मैं दूसरी बार अपने फेस पे यूज कर रही हूँ, पहली बार यूज की थी तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट दिखा है, इस बार मैं आप लोग को दिखाने वाली हूँ। तो अभी मैं रेडी हो गई हूँ स्क्रब करने के लिए, फेस को क्लीन करके ही आई हूँ। तो सबसे पहले स्टेप में फेस को क्लीन करना है, दूसरे स्टेप में आपको स्क्रब करना है, ठीक है। आपका फेस बिल्कुल क्लीन होना चाहिए। तो जो कॉफ़ी से बना स्क्रब था उसे मैं अपने पूरे फेस पे लगा रही हूँ। लगा करके हल्के हाथ से आपको स्क्रब करना है, क्योंकि इसमें चीनी का दाना है, ठीक है। तो बिल्कुल हल्के हाथ से इसमें स्क्रब करिएगा। अगर आपका स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है, स्किन खींचा खींचा रहता है, फेस पे बिल्कुल भी निखार नहीं है, तो आप इसमें तीन से चार बूंद कोकोनट ऑयल डाल सकते हैं, जो आपकी स्किन को ड्राई नहीं होने देगा। इसे पूरे फेस पे अच्छे से लगा लेना है। लगाकर दो से तीन मिनट के लिए हल्के हाथ से मसाज करना है। फेस पे जितना भी डस्ट होगा, मैल होगा, टैनिंग होगा, सारा रिमूव कर देगा, क्योंकि इसमें चीनी भी है, कॉफ़ी भी है और चीनी और कॉफ़ी का स्क्रब कमाल का रिजल्ट देता है। इसका जितना भी मैं तारीफ़ करूं उतना कम है। पर्सनली मैं इसे खुद यूज करती हूँ स्क्रब करने के लिए। मैं कोई भी मार्केट का स्क्रब अपने फेस पे नहीं लगाती हूँ, मैं home remedy के थ्रू अपने फेस की केयर करती हूँ। और आप लोग से बस इतना ही रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर आपके पास टाइम हो थोड़ा सा तो होम रेमेडीज़ का यूज करिए। जो घरेलू नुस्खा होता है काफ़ी अच्छा रिजल्ट देता है और इसका रिजल्ट आपको अपने फेस पे लंबे समय तक दिखेगा, तो बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। home remedy के थ्रू आप अपने skin care को फॉलो कर सकते हैं। एज बढ़ने के साथ साथ स्किन लूज भी होता है, डल भी दिखने लगता है, आंखों के आसपास का स्किन पूरी तरह से लूज हो जाता है, फेस पे काले दाग धब्बे दिखने लगते हैं। एज बढ़ने के साथ ही सारा स्किन प्रॉब्लम फेस पे देखने को मिलता है, पर इसे हम कंट्रोल कर सकते हैं। हमारे किचन में कुछ ऐसी सामग्री है, इसे यूज करके ये सारे स्किन प्रॉब्लम को हम जड़ से ठीक कर सकते हैं, बिना एक पैसा खर्चा किए हुए, बिना बाहर जाए हुए। पार्लर में हम सभी जाते हैं, जाकर फेशियल कराएंगे, बहुत सारा पैसा खर्चा करेंगे, टाइम भी देंगे, उसका रिजल्ट पाँच से छः दिन के बाद पूरी तरह से ख़त्म ही हो जाता है, स्किन पहले की तरह हो जाता है। लेकिन इसका रिजल्ट जो घरेलू नुस्खा होता है लंबे समय तक आपके फेस पे दिखता है। बस इतना है कि इंस्टेंट रिजल्ट थोड़ा सा कम देखने को मिलता है।
तो पूरे फेस पे अच्छे से स्क्रब करने के बाद फ्रेंड आप लोग देख सकते हैं कि मेरा फेस कितना ज़्यादा ग्लो कर रहा है। आप लोग वीडियो में देख सकते हैं। तो फेस को इस तरीके से मैं क्लीन कर रही हूँ। आप ठंडे पानी से भी धुल सकते हैं। फेस को ठंडे पानी से भी धुल सकते हैं, लेकिन मुझे ज़रूरत नहीं थी क्योंकि हैंकी से ही क्लीन हो गया था। पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लेना है। ये आपके फेस पे गोल्डन निखार लेकर आएगा। काले दाग धब्बे अगर हल्का फुल्का होंगे आपके फेस पे तो वो भी लाइट होने लगेंगे। वीक में आप सिर्फ आपको दो बार ही करना है, ठीक है फ्रेंड। अगर आप अपने फेस पे स्क्रब नहीं करना चाहते हैं, आपको ऐसा लग रहा है कि स्किन को स्क्रब की ज़रूरत नहीं है, तो सिर्फ आप इस पैक को भी बनाकर अपने फेस पे लगा सकते हैं। पार्लर में जाकर आप लोग बहुत सारा फेशियल कराए होंगे, बहुत महंगा महंगा, बहुत पैसा भी खर्चा हुआ होगा, लेकिन इस मिनी फेशियल को आप लोग मेरे कहने पे एक बार ज़रूर करिएगा। आपको जो रिजल्ट मिलेगा यकीन नहीं कर पाएंगे फ्रेंड, क्योंकि इस टाइम ये इतना ज़्यादा वायरल चल रहा है और इसे मैंने भी ट्राई किया और मुझे क्या ही बोलूँ मैं, मतलब कि इतना अच्छा रिजल्ट मुझे दिखा था, मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। तो मेरे कहने पे इसे ट्राई आप लोग ज़रूर करिएगा। आपके स्किन को टाइट करेगा, ब्राइट करेगा, काले दाग धब्बे को लाइट करेगा। अगर आपके फेस पे वो झाइयाँ के ब्राउन स्पॉट दिखना स्टार्ट हो गया है तो उसे भी जड़ से ख़त्म करेगा। तो हर तरह से आपके फेस पे काम करेगा फ्रेंड। पूरे फेस पे अच्छे से इस पैक को लगा लेना है। लगा करके इसे मैं छोड़ दूंगी पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तो फाइनली आप लोग रिजल्ट देख सकते हैं। आप लोग के सामने मैं आ गई हूँ फेस को धुल करके और कितना प्यारा सा निखार मेरे फेस पे आया है। मुझे कुछ भी बताने की ज़रूरत नहीं है, पानी ऐसे मेरे फेस पे लगा है। इतना प्यारा सा निखार आया है फ्रेंड, फेस पे गोल्डन निखार देखने को मिल रहा है। और आप लोग से हाईली रिक्वेस्ट कर रही हूँ, मेरे कहने पे इसे ट्राई आप लोग ज़रूर करिएगा। आपके स्किन को टाइट करेगा, ब्राइट करेगा। अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू है और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। आगे आपको किस टॉपिक पर वीडियो देखना है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।